Hello friend, welcome to my channel Civil Concept and Plan. तो फ्रेंड आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप underground water tank बनाना चाह रहे हैं, ओके, तो उस केस में उसकी कितनी quantity लगने वाली है, तो उस पर आज हम लोग बात करने वाले हैं। ओके, तो जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अगर एक्सकवेशन करा रहे हैं तो उस केस में कितनी quantity लगेगी, अगर आप पीसीसी या फिर सीमेंट कॉन्क्रीट करा रहे हैं इन फाउंडेशन तो उसमें कितना लगने वाला है। फिर उसके साथ साथ जो आपकी जो थिक जो आप आर्टिफिशियल स्टोन की जो फ्लोरिंग करा रहे हैं तो उस केस में क्या लगेगी। इसके साथ साथ बात करने वाले हैं कि आपका जो एक्सटर्नल और इंटरनल जो प्लास्टर होगा वो कितना लगने वाला है। ओके, तो फ्रेंड ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इसे अंत तक जरूर देखिएगा। ओके, तो चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड कि इसके फिगर को समझते हैं। ओके, तो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं कि calculate the quantities of the following items in the case of the underground water tank as shown in the drawing. ठीक है, तो सबसे पहले इसको फिगर को समझते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, ये हमारा क्या है, एक underground water tank है। ठीक है, जिसकी अगर बात करें जो लेंथ हमारा ये देख सकते हैं ये फाइव मीटर है और ये हमारी जो डेप्थ है ये हमारे क्या थ्री मीटर है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं इसका प्लान, ये हमारा five metre by three point five metre. ठीक है, ये हमारा लॉन्गर जो स्पान है ये हमारा है फाइव मीटर और जो हमारा जो डेप्थ है, ठीक है, डेप्थ बोलिए या विड्थ बोलिए, ओके, ये हमारा जो विड्थ है शॉर्टर स्पान ये हमारा क्या है थ्री पॉइंट फाइव मीटर है। ठीक है ना, बात करते हैं फ्रेंड इसको जब कट करिए, ओके, ये हमारा ए ए सेक्शन से जब कट करते हैं तो हमारा जो सेक्शन मिलता है वो ये देखने को मिलता है। ओके, सबसे पहले फ्रेंड क्या आता है यहाँ पर जो पीसीसी या फिर जो सीमेंट बेड होगा, ओके, ये हमारा आता है two point zero point two metre का, ओके, या फिर ट्वेंटी सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं। ठीक है ना, बात करते हैं फ्रेंड अगर इसके ऊपर हमारा आता है क्या, ये यहाँ पर आती है हमारा टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की थिक फ्लोरिंग की आती है स्टोन की। ओके, तो यहाँ पर टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की थिक फ्लोरिंग दी जा रही है। ठीक है, और जो वाटर आएगा आपका, ठीक है, तो ये हमारा बात करें, ये हमारा जो ये था फ्रेंड यहाँ पर जो स्पान थी लॉन्गर स्पान, ये थी हमारे क्या बोल सकते हैं लेंथ, ये हमारी थी फाइव मीटर और जो डेप्थ होगी, ओके, तो ये तो हमारे क्या थी, ये तो विड्थ थी। ठीक है, तो थ्री पॉइंट फाइव मीटर ये शॉर्टर स्पान विड्थ हो गई, लेकिन जो डेप्थ होगी वो हमारी कितनी हो जाएगी थ्री मीटर की। ठीक है, और दोनों तरफ से फ्रेंड देख सकते हैं ये हमारे क्या ब्रिक मेसनरी है। ठीक है, तो ब्रिक मेसनरी की बात करें नीचे में ये हमारे क्या फोर्टी सेंटीमीटर की हो रही है, राइट और लेफ्ट दोनों साइड में होगी। ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा फिफ्टी सेंटीमीटर यहाँ पर एक्स्ट्रा निकला हो रहेगा। ठीक है, फिफ्टीन सेंटीमीटर। और इसकी बात करें हाइट की, तो हाइट देख सकते हैं ये हमारा कितना है zero point nine metre. Similarly यहाँ पर थर्टी सेंटीमीटर की ब्रिक मेसनरी हो रही है। ठीक है, तो उसकी अगर बात करें थर्टी सेंटीमीटर की हो रही है और उसकी जो हाइट की बात करें वो हमारा है वन पॉइंट फोर मीटर के लिए। ओके, सिमिलरली अगर यहाँ पर ऊपर की बात करें, यहाँ पर हमारी हो रही है ट्वेंटी सेंटीमीटर की और जिसकी जो डेप्थ है वो हमारी है जीरो पॉइंट सेवन मीटर। ठीक है, और यहाँ पर जो टॉप हमारा जो हमारा जो वाटर टैंक है उसके टॉप से हमारा फिफ्टी सेंटीमीटर नीचे हमारा क्या ग्राउंड लेवल एग्जिस्ट कर रहा है। ओके, तो इसकी अगर quantity, इसकी अगर डेप्थ की बात करें तो कैसे निकलेगी फ्रेंड, तो जीरो पॉइंट सेवन माइनस करना पड़ेगा फ्रेंड, माइनस करना पड़ेगा जीरो पॉइंट फाइव। ओके, तो हमारी निकल जाएगी zero point two metre. Okay, ये इसकी डेप्थ। ठीक है ना, था ये फ्रेंड ये था हमारा क्या था कि वाटर जो टैंक है उसका सेक्शन और ये फ्रेंड ये था उसका प्लान। ओके ना, बात करते हैं फ्रेंड कि पहला कैलकुलेट करना है कि अर्थवर्क इन the excavation. ठीक है, तो फ्रेंड सबसे पहले हम ये समझते हैं कि हमारी जो सेंटर लाइन मेथड के द्वारा हमारी जो थिक थी, ओके, जो थिक वॉल थी forty centimetre, thirty centimetre and twenty centimetre, इसकी टोटल लेंथ कितनी होगी। ओके, तो हम लोग कैलकुलेट करते हैं वन बाय वन।
आप देख सकते हैं फ्रेंड कि सबसे पहले total length of centre line, ठीक है, four forty centimetre thick wall. Okay, तो हमारी जो फोर्टी सेंटीमीटर थिक वॉल के लिए जो टोटल लेंथ कितनी होगी अकॉर्डिंग टू हमारा सेंटर लाइन मेथड, ठीक है। तो सबसे पहले ये फिगर देख सकते हैं, सपोज ये था हमारा प्लान। ओके फ्रेंड, ये हमारा क्या हो जा रहा है, फाइव मीटर का हो रहा है। ओके, ये हमारा लॉन्गर स्पान हो जा रहा है, लॉन्गर स्पान। ना बात करते हैं फ्रेंड, देख सकते हैं कि जो हमारा दोनों तरफ से क्या हो रहा है, फोर्टी सेंटीमीटर इधर से भी है, फोर्टी सेंटीमीटर इधर से भी है। ओके फ्रेंड, तो अगर इसको प्लान के अगर बनाना चाहें तो ये हमारा कुछ ऐसे बनेगा। ओके, ये हमारा क्या है फ्रेंड, ये है हमारा फोर्टी या फिर जीरो पॉइंट फोर मीटर बोल सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड जब भी हमें पता है कि जब भी लेंथ कैलकुलेट करते हैं हमारे सेंटर लाइन मेथड के द्वारा, तो हम लोग क्या लेके चलते हैं, सेंटर टू सेंटर। ओके, तो सेंटर टू सेंटर कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा फ्रेंड, ये हमारा हो जाएगा जीरो पॉइंट टू, ये भी हमारा हो जाएगा जीरो पॉइंट टू। ओके, तो फ्रेंड यहाँ से क्या हो जाएगा, five plus zero point two friend, ये इधर से भी आ जाएगा राइट से भी, और इधर से भी हमारा आ जाएगा लेफ्ट से भी, ठीक है। तो हमारा जो ओवरऑल जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस निकल जाएगी वो निकल जाएगी zero five point four metre. Okay, five metre plus zero point two plus zero point two. Okay, तो हमारे आ जाएगी फ्रेंड, देख सकते हैं कि फाइव मीटर यहाँ पर आ गई फाइव पॉइंट फोर मीटर। और फ्रेंड देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर क्या लॉन्गर वाल कितनी है, दो है, ठीक है, एक है लॉन्ग वाल, दूसरी है लॉन्ग वाल, ठीक है। तो हमारे क्या होगी यहाँ पर आ गई five point four into two plus. अब बात करते हैं कि जो शॉर्टर वाल केस में, तो फ्रेंड देख सकते हैं ये हमारी आ गई थ्री पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। तो ये हाँ यहाँ से यहाँ तक आ गई थ्री पॉइंट फाइव मीटर और प्लस फ्रेंड दोनों तरफ से क्या करना पड़ेगा, फोर्टी जो सेंटीमीटर थी दोनों तरफ से डिडक्ट करना पड़ेगा हाफ हाफ। तो अगेन आ जाएगी फ्रेंड क्या हो जाएगी three point five plus zero point two plus zero point two, तो ये हमारी आ जाएगी जी three point nine metre. Okay, और जो शॉर्ट वाले हमारे पास दो है, एक है और एक दो है। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगी again five point four plus three point nine into T into two. Okay, तो हमारी आ गई total length forty centimetre thick wall के केस में, वो हमारी आ जा रही eighteen point six metre. Okay, ना बात करते हैं फ्रेंड सिमिलरली अगर थर्टी सेंटीमीटर है तो फ्रेंड क्या करना पड़ेगा, फ्रेंड यहाँ सिमिलरली क्या हो जाएगा फ्रेंड देख सकते हैं यह तो हमारा फाइव मीटर हो गया। ओके, और यहाँ पर जो देख सकते हैं जो वॉल की जो थिकनेस है, ब्रिक मेसनरी की जो थिकनेस है थर्टी सेंटीमीटर है। ओके, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे five metre plus zero point three by two ये इस साइड का, plus zero point three by two मतलब इस साइड का। ओके, तो ये हमारी जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारे आ जाएगी फाइव पॉइंट थ्री। ओके, तो five point metre five point three metre आ जाएगी, तो यहाँ पर थ्री कर लीजिएगा friend. Okay, five point three metre plus three point eight कैसे आएगा फ्रेंड, सिमिलरली है friend three point five three point five plus यहाँ पर हमारी कितनी हो जाएगी zero point three by two plus zero point three by two, तो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारी आ जाएगी थ्री पॉइंट एट और इंटू करना पड़ेगा टू से, तो हमारे आ जाएगी eighteen point two in metre. Okay, similarly twenty centimetre के लिए फ्रेंड वही हमारे आ जाएगी five point two plus three point seven into two. Okay, similarly ऐसा कर सके देख सकते हैं। ओके, ना फ्रेंड आज हम लोग बात करते हैं कि अर्थवर्क इन एक्सकवेशन की। ओके, तो अर्थवर्क इन एक्सकवेशन की बात करते हैं फ्रेंड, देख सकते हैं सबसे पहले ये हमारा क्या पीसीसी बेड है। ओके, तो पीसीसी बेड के ही अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, उसको मैं एक्सकवेट करेंगे, ठीक है। यही है सपोज जस्ट फॉर एग्जांपल ये हमारा एक्सकवेशन का जो भी पीट रहा, तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा जो बेड लगने वाली है। ओके फ्रेंड, तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, टोटल एक्सकवेशन करेंगे, ठीक है। तो इसकी बात करते हैं सबसे पहले लेंथ की। तो लेंथ कैसे कैलकुलेट होगा फ्रेंड? ओके, तो लेंथ कैसे कैलकुलेट होगा फ्रेंड, देख सकते हैं ये हमारा क्या फाइव मीटर का स्पान है, ठीक है, लॉन्गर स्पान इसमें, ठीक है फ्रेंड। ये हमारा फाइव मीटर का स्पान हो गया। प्लस क्या करेंगे फ्रेंड, दोनों तरफ से क्या करेंगे, इसकी जो ब्रिक मेसोनरी की विड्थ थी उसको ऐड करेंगे, तो forty centimetre left and forty centimetre right. Okay, तो हमने यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक पहुंच चुके हैं ना फ्रेंड। हमें क्या करना, ऐड करना पड़ेगा फिफ्टीन सेंटीमीटर इधर से भी, जो भी हमारी पीसीसी की बेड जो एक्स्ट्रा बच रही है, ठीक है, तो फिफ्टीन सेंटीमीटर और इधर से भी फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो फ्रेंड यही हमारा फाइव पॉइंट एट कैसे आया, तो ये हमारा हो गया five metre plus point four plus point four. Okay, तो हो जाएगा फोर पॉइंट एट, तो five point eight plus zero point one five into two. तो फ्रेंड देख सकते हैं ये तो सेंटीमीटर में है, तो इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो fifteen divided by hundred equal to zero point zero five, इसको इंटू कर देंगे टू से, तो फ्रेंड यहाँ से यहाँ तक टोटल लेंथ निकल जाएगी। ओके, तो ये हमारी आ जाएगी सिक्स पॉइंट वन मीटर, ठीक है ना। विड्थ की बात करें फ्रेंड, तो अगेन फ्रेंड विड्थ हमारा सेम रहेगा, थ्री पॉइंट फाइव हो गया, दे सकते हैं ये हमारा क्या होगा विड्थ हो गया। ओके, दे सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव विड्थ होगी। और अगेन दोनों तरफ से क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, दोनों को ऐड कर देंगे पॉइंट फोर पॉइंट फोर, तो अगेन हमारी आ जाएगी कितनी आ जाएगी, वो हमारी आ जाएगी फोर पॉइंट थ्री। ओके, तो three point five plus point eight, तो वो हमारी आ जाएगी फोर पॉइंट थ्री, प्लस कर देंगे फ्रेंड दोनों तरफ का विड्थ। ओके, तो हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं point one five into two, वो हमारा आ जाएगा फोर पॉइंट सिक्स मीटर, ठीक है ना। बात करते हैं फ्रेंड की जो एक्सकावेशन होगा उसकी डेप्थ कितनी होगी, ठीक है। तो डेप्थ यहाँ पर इजीली देख सकते हैं फ्रेंड, क्रॉस सेक्शन में वो डेप्थ हो जाएगी zero point two plus zero point nine plus one point four और प्लस हो जाएगी फ्रेंड ये वाली डेप्थ। ओके, तो ये कैसे निकलेगी, ये निकल जाएगी zero point seven minus zero point five. Okay, तो देख सकते हैं जीरो पॉइंट टू ये हमारी आ गई, जीरो पॉइंट नाइन भी आ गई, one point four plus zero point two, okay, तो यह हमारी आ जाएगी two point seven metre. Okay, तो ना फ्रेंड यहाँ इजीली पुट पुट कर सकते हैं कि नंबर यहाँ पर एक हो गई, लेंथ हमारी zero six point one metre आ गई, विड्थ हमारी दे सकते हैं four point six metre, height हमारी आ गई two point seven metre. Okay, ना quantity की बात करते हैं फ्रेंड कि जब मल्टीप्लाई कर लिएगा तीनों तो हमारी आ जाएगी लेंथ विड्थ इंटू हाइट, वो हमारी आ जाएगी seven seventy five point seven six two metre cube में। ओके, तो टोटल quantity कितनी आएगी, वही आ गई seventy five point seven six two metre cube में। ना फ्रेंड बात करते हैं कि cement concrete in foundation. Okay, तो या फिर इसको पीसीसी भी बोल सकते हैं, प्लेन सीमेंट कंक्रीट। तो फ्रेंड यही तो हमारा हो गया सीमेंट कंक्रीट। ओके, ये जो टोटल यही हमारा क्या सीमेंट कंक्रीट। अब फ्रेंड याद रखिएगा कि जो भी हम लोग एक्सकवेट किए थे इसके अकॉर्डिंग ही किए हैं, तो इसलिए इसकी जो लेंथ एंड जो विड्थ होगी वो सेम ली जाएगी, ठीक है। तो जो हमारे जो लेंथ है फ्रेंड देख सकते हैं एक्सकवेशन के केस में जो भी हमारा लेंथ निकला सिक्स पॉइंट वन मीटर, वही हमारा क्या होगा सिमिलरली हो जाएगा, कैलकुलेट होगा सिक्स पॉइंट वन मीटर आएगी।
विड्थ भी हमारी सेम आएगी एज पर हमारा क्या जो भी एक्सकवेशन कैलकुलेट किए फोर पॉइंट सिक्स मीटर, तो फोर पॉइंट सिक्स मीटर आ गई। ओके, लेकिन जो हमारी जो हाइट होगी तो ओके तो हाइट देख सकते हैं कितना है, जीरो पॉइंट टू मीटर है, ठीक है। तो हाइट हमारी आ जाएगी zero point two metre. Okay, अब बात करते हैं फ्रेंड की नंबर कितनी है, एक है, लेंथ हमारी निकल गई सिक्स पॉइंट वन, देख सकते हैं, जो विड्थ निकल गई फोर पॉइंट सिक्स, ठीक है, फोर पॉइंट सिक्स, और जो हमारी जो हाइट निकली जीरो पॉइंट टू। ओके, तो इसको कैलकुलेट करने पर आ रहा हमारा five point six one two, या फिर जो टोटल quantity निकल गई है, ठीक है, total quantity five point six one two metre cube में। ओके, ना बात करते हैं फ्रेंड की जो फर्स्ट क्लास ब्रिक मशीनरी था in cement cement mortar one is to three के केस में। ओके, तो ना बात करते हैं फ्रेंड, देख सकते हैं ये हमारा क्या फोर्टी सेंटीमीटर का था ब्रिक मशीनरी, ये था थर्टी सेंटीमीटर और ये था हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, फर्स्ट बात करते हैं फ्रेंड की फोर्टी सेंटीमीटर थिक वॉल के केस में, ठीक है। तो हमने जो लेंथ कैलकुलेट की देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पर हमने जो लेंथ कैलकुलेट किया था फोर्टी सेंटीमीटर के लिए आया था एटीन पॉइंट सिक्स, और अगर थर्टी सेंटीमीटर के लिए आया था एटीन पॉइंट टू, और ट्वेंटी सेंटीमीटर के लिए आया था हमारा seventeen point eight length. Okay friend, तो याद रखिएगा ना, इजीली हम लोग यहाँ पर पुट करते हैं, ठीक है। तो फोर्टी सेंटीमीटर के लिए आया eighteen point six, okay, width हमारी निकल गई फोर्टी सेंटीमीटर मतलब कि जीरो पॉइंट फोर, और जो हाइट है फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर हाइट जो हमारा जो सेक्शन में है वो हमारा है zero point nine metre. Okay, now thirty centimetre के लिए फ्रेंड सिमिलरली यहाँ लेंथ निकल गई एटीन पॉइंट टू, विड्थ हमारे हो गई जीरो पॉइंट थ्री, और जो हाइट है वो हमारी है वन पॉइंट फोर। ओके, देख सकते हैं यहाँ पर वन पॉइंट फोर है थर्टी सेंटीमीटर के लिए, और ट्वेंटी सेंटीमीटर के लिए देख सकते हैं जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। तो सिमिलरली लेंथ होगी सेवनटीन पॉइंट एट, विड्थ होगी जीरो पॉइंट टू, और जो हाइट होगी जीरो पॉइंट सेवन। तो हमारी टोटल quantity इसको मल्टीप्लाई करने पर देख सकते हैं फ्रेंड इतना इतना आ रहा है, और जो टोटल quantity जब इसको ऐड कर दीजिएगा तो हमारा आ जाएगा sixteen point eight three two in metre cube में। ओके, अब बात करते हैं फ्रेंड कि जो हमने जो स्टोन की जो भी थिक मेसनरी या फिर बोल सकते हैं जो फ्लोरिंग कर रहे हैं, ओके, जो थिक फ्लोरिंग कर रहे हैं टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की, क्योंकि फ्रेंड यहाँ पर जो थिकनेस है, ठीक है, जो भी हमारी जो थिकनेस है वो पहले से क्या स्पेसिफाइड है। ओके, तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, इसकी जो quantity निकलेगी वो हमेशा मीटर स्क्वायर में लिखेगी। ओके, मीटर स्क्वायर में निकलेगी। ओके, तो पहले देख सकते हैं ये हमारा क्या है, जो हमारा two point five centimetre thick stone flooring, ये हमारी जो नंबर है वो एक है। लेंथ की बात करें फ्रेंड, तो लेंथ कैसी देख सकते हैं कि फ्लोरिंग जो भी होगा इतने ही लेंथ पर होगा फ्लोरिंग। ओके, इतना ही लेंथ पर फ्लोरिंग होगा। इसकी जो लेंथ कितनी है फाइव मीटर है। ओके, तो फाइव मीटर क्या होगी इसकी लेंथ होगी। अब बात करते हैं इसकी विड्थ, तो विड्थ कितनी होगी फ्रेंड, तो उसकी जो विड्थ होगी वो तो इतना ही होगी ना, थ्री पॉइंट फाइव मीटर होगी, ठीक है। तो विड्थ होगी थ्री पॉइंट फाइव, लेकिन हाइट पहले से यहाँ पर दिया हुआ कि two point five centimetre ठीक है। तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, इसकी जो quantity आएगी वो क्या आएगी, स्क्वायर मीटर में आएगी, ठीक है। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे फ्रेंड तो आएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव, और जो सेवनटीन पॉइंट फाइव ये जो टोटल quantity आ गई वो आएगी आपकी स्क्वायर मीटर में या फिर मीटर स्क्वायर में। ओके ना फ्रेंड बात करते हैं कि जो आपका जो फ्लोरिंग और जो आपका जो वॉल्स है, ठीक है, जो फ्लोर जो वॉल है उस केस में अगर सोलह एम एम का थिक सीमेंट प्लास्टर कर रहे हैं, ठीक है, तो आपके जो फ्लोर है या कि जो भी आप, आपका जो ये स्टोन का जो आपका जो फ्लोरिंग था, इस केस में जो आप प्लास्टरिंग करिएगा, ओके, प्लास्टरिंग या फिर जो फ्लोरिंग करिएगा, उसके साथ साथ जो हमारा इनर वाला है, ठीक है, यही तो हमारा इनर वाला है, ओके फ्रेंड, ये हमारा इनर वाला है, तो उस केस में आपका कितना quantity लगने वाला है, ठीक है। तो फर्दर बात करते हैं फ्लोर के केस में, ठीक है, तो quantity जो नंबर होगी वो तो एक ही होगी। तो फ्लोर के केस में कितना होगा फ्रेंड, यही तो हमारी जो लेंथ ली जाएगी और यही हमारी विड्थ ली जाएगी। ओके, तो सिमिलरली इसकी जो वैल्यू आएगी सेवनटीन पॉइंट फाइव आ जाएगी, ये हमारा आ जाएगा मीटर स्क्वायर में, ठीक है, ये हमारा आ जाएगा मीटर स्क्वायर में। अब बात करते हैं इनसाइड वॉल के केस में, ठीक है, इनसाइड वॉल के केस में कितनी हमारी प्लास्टरिंग लगने वाली है, ठीक है। तो फ्रेंड बात करें अगर लॉन्ग वॉल के लिए और शॉर्ट वॉल के लिए, तो लॉन्ग वॉल भी है फ्रेंड, ये हमारी लॉन्ग वॉल होगी, देख सकते हैं लॉन्ग वॉल हमारी कितने है, एक एंड दो, तो दो हमारी लॉन्ग वॉल हो गई। और जो लेंथ कितनी है फाइव मीटर है, तो फाइव हमारी आ गई, ठीक है। अब हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं फ्रेंड कि अगर प्लास्टरिंग की बात करें तो वो हमारा क्या होता है, जो भी लेंथ रहा और डिवाइड उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है किसके, हाइट से। और हम हाइट हमारी कितनी फ्रेंड देख सकते हैं, ये हमारा क्या टोटल है हमारा थ्री मीटर। ओके, और जब थ्री मीटर में से जब टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर घटा देते हैं तो हमारी जो वैल्यू आती है वो हमारी आ जाती है two point nine seven five. Okay, तो हमारा आगे और यहाँ जो विड्थ होता है वो हमारा क्या होता है, कुछ नहीं होता, ठीक है। तो टू हो गया in two into five into two point nine seven five, वो हमारी जो वैल्यू आती है twenty nine point seven five आती है। ओके, इन लॉन्ग वाल। अगर सिमिलरली शॉर्ट वाल के कैलकुलेट करने फ्रेंड तो कितने शॉर्ट वाल हमारी दो है, इसकी लेंथ की बात करें या फिर विड्थ भी बोल सकते हैं तो वो हमारे क्या है थ्री पॉइंट फाइव मीटर है, ठीक है, ये हमारे क्या है थ्री पॉइंट फाइव मीटर है, ठीक है। और सिमिलरली इसकी अगर डेप्थ की बात करें या फिर हाइट बोल सकते हैं तो वो हमारी हाइट कितनी निकलेगी, तो टोटल जो हमारा जो डेप्थ है हमारा उसमें से थ्री मीटर का है तो थ्री हंड्रेड एम एम हो जाएगा, ठीक है। उसमें माइनस करना पड़ेगा two point seven five centimetre, तो उसको जो हमारी जो वैल्यू आएगी वो हमारी आ जाएगी two point nine seven five in metre, ठीक है। और इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो हमारी आ जाएगी twenty point eight two five. Okay friend, और ना फ्रेंड अगर टोटल की बात करें कि फ्लोरिंग और उसको वॉल के केस में कितनी quantity लगने वाली है तो वो हमारी आ जाती है टोटल को ऐड करने पर sixty eight point zero seven five in metre square में। ओके, इन मीटर स्क्वायर में। ना फ्रेंड आप लोग हम बात करते हैं कि हमारा जो सिक्स्थ वन नंबर था, ओके ओके यहाँ पर हमने बात कर लिया कि अगर सिक्सटीन एम की बात करें, अब बात करते हैं ट्वेल्व एम के केस में। ओके, तो twelve M M thick cement plaster one is to three on top of the wall. Okay, तो हमारी जो वॉल के टॉप पर जो हमें लगने वाली है, ठीक है, तो ये हमारी जो वॉल है इसकी टॉप पर हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू अगर लॉन्ग वॉल की बात करें फ्रेंड तो लॉन्ग वॉल हमारी थी कितनी, दो थी। अगर इसकी बात करें लेंथ, ठीक है, तो लेंथ कैसे कैलकुलेट हो रही है, ठीक है फ्रेंड, देख सकते हैं कि हमने जो बात किया था कि सेंटर टू सेंटर लेके चलने वाले हैं, ठीक है, तो सेंटर टू सेंटर कितना लेंगे फ्रेंड, ये हमारा हो गया कि टॉप की बात कर रही हो तो टॉप में हमारा क्या था फ्रेंड, ये हमारा प्लान था और जिसकी जो डेप्थ थी या फिर बोल सकते हैं विड्थ थी वो थी ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, और जो लेंथ थी लॉन्गर वार लॉन्गर वार जो भी थी वो हमारी थी फाइव मीटर। ओके, तो फाइव प्लस कहना पड़ेगा friend point one plus point one, तो वो हमारा आ जाएगा फाइव पॉइंट टू। ओके, और सिमिलरली अगर शॉर्टर वार की बात करें तो सिमिलरली वही होगा फ्रेंड, तो three point five plus point two plus point two divided by two हो जाएगा। ओके, तो उसकी वैल्यू यहाँ पर दे सकते हो फ्रेंड, लॉन्ग वाले केस में फाइव पॉइंट टू, और जो विड्थ होगी फ्रेंड, विड्थ हमने हमारी क्या हो जाएगी, यही हो जाएगी, ठीक है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो जीरो पॉइंट टू मीटर हो गई। और जो हाइट यहाँ पर क्योंकि टॉप वाल में कर रहे हैं और टॉप वाल में क्या होता है डेप्थ कंसीडर नहीं होता है, ठीक है, तो उस केस में उसकी जो quantity आएगी टू पॉइंट जीरो एट आएगी।
ना बात करते हैं शॉर्ट वाल केस में, तो सिमिलरली फ्रेंड जो शॉर्ट वाले दो है, इसकी अगर बात करें विड्थ की तो हमारा क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव प्लस हो जाएगा point two by two plus point two by two. Okay, तो ये आ जाएगी थ्री पॉइंट सेवन और जो विड्थ है जीरो पॉइंट टू है, ठीक है। तो हाइट भी यहाँ पर कुछ नहीं होगा, तो उसके इसमें जो quantity आ जाएगी वन पॉइंट फोर एट आ जाएगी, सभी हो जाएगी मीटर स्क्वायर में। ओके, याद रखिएगा मीटर स्क्वायर में। ना बात करते हैं कि एक्सटर्नल प्लास्टर। ओके, तो एक्सटर्नल प्लास्टर कितना देंगे उस पर बात करते हैं। तो फ्रेंड ये हमारे है लॉन्ग वाल लॉन्ग वाल और ये हमारा शॉर्ट वाल। ओके, तो फ्रेंड ये हमारा लॉन्ग वाल और ये हमारा शॉर्ट वाल, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं लॉन्ग वाल के केस में कितनी लगने वाली है। तो लॉन्ग वाल हमारी क्या है दो हो गई। अगर इसकी लेंथ की बात करें, ओके लेंथ हमारी क्या होगी फ्रेंड, ये हमारा क्या हो गया फाइव मीटर टोटल हो गया, ठीक है, फाइव मीटर टोटल हो गया जो। और यहाँ पर जो इसकी जो विड्थ है वो हमारे क्या है जीरो पॉइंट टू है मीटर, यहाँ भी क्या है zero point two metre. Okay, तो वो हमारी हो जाएगी फाइव पॉइंट फोर, क्योंकि हमें एक्सटर्नल चाहिए तो एक्सटर्नल यहाँ से यहाँ तक है ना फ्रेंड। ओके फ्रेंड, और ये लॉन्गर जो हमारी जो लॉन्ग वाला है वो हमारी है फाइव टू फाइव मीटर यहाँ से यहाँ तक, तो जीरो पॉइंट टू इधर से आ जाएगी, जीरो पॉइंट टू इधर आ जाएगी, तो हमारी हो जाएगी फाइव पॉइंट फोर। और सिमिलरली अगर बात करें कि अगर शॉर्ट वाल के केस में तो थ्री पॉइंट फाइव आ गई और दोनों तरफ से जोड़ देंगे तो हमारे आ जाएगी थ्री पॉइंट नाइन, ठीक है। तो देख सकते हैं थ्री पॉइंट नाइन आ गई हमारे शॉर्ट वाल के केस में। ओके, अब बात करते हैं फ्रेंड कि हमारा एक्सटर्नल प्लास्टर, तो अगेन एक्सटर्नल प्लास्टर के केस में क्या करना पड़ेगा, डेप्थ को लेना पड़ेगा। और डेप्थ हमारी क्या हो जाएगी फ्रेंड, देख सकते हैं ये हमारी हो जाएगी डेप्थ, देख सकते हैं ग्राउंड लेवल के ऊपर जो हमारा फिफ्टी सेंटीमीटर है ये हमारा हो जाएगा in metre zero point five. Okay, तो उस केस में हम लोग लॉन्ग वाल के केस में ले लेंगे जीरो पॉइंट फाइव और जो quantity आ जाएगी फाइव पॉइंट फोर और आ जाएगी यहाँ पर थ्री पॉइंट नाइन। तो ये भी जो जो quantity आती है हमें तो प्लास्टर के केस में पता है quantity कितनी आती है, मीटर स्क्वायर में लेके चलते हैं मोड ऑफ मेजरमेंट, और आती है हमारी ट्वेल्व पॉइंट एट सिक्स, दोनों को ऐड करने पर। ओके, दोनों को और प्लस हमारा ये भी ऐड हो जाएगा। ओके, तो टॉप ऑफ the wall और हमारे एक्सटर्नल प्लास्टर को ऐड करने पर जो टोटल quantity आ रही है वो twelve point eight six metre square आ रही है। ओके फ्रेंड, तो फ्रेंड ये आज हमने बात की कि अगर underground water tank अगर बना रहा है उस केस में भी जो quantity कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो इस मेथड के थ्रू आप इजीली इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड फ्रेंड तो फ्रेंड आशा ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ओके फ्रेंड, ताकि इस तरह की वीडियो नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.